ग्यान दे टेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि हम गले में रुद्राक्ष पिंते हैं रुद्राक्ष यहां भी बांते हैं कुछ लोग यहां भी रुद्राक्ष बंते हैं तो कितने दानों कहुन अच्छी है देखें, रुद्राक्ष, भगवान शिव का एक अभिन अंग माना जाता है शिव, पुरान और शिम देवी भागवत में रुद्राक्ष की माला धारण करने के कही नियम बताए गये है इन गरंथों में इस वाद का बढ़न मिलता है कि कितने रुद्राक्ष से बनी माला कौन से अंग पर पेहनने चीए ताकि भक्त की हर मुनकामना पूरी है रुद्राक्ष के बारे में आप जानती है रुद्राक्ष की महता क्या है श्रिक कुरान के अनुसायर संसार मेर집 रुद्राक्ष के समान फल और लाभ देने वाला कोई माला नहीं है इसलिए मुंड़कामना पूर्टी के लिए से धारन करना ची ए इसकी पूजा करना ची और इसका जाब करना ची ए मतब उससे जाब करना ची ए शिमत देवी भागवत के अंसाल रुध्राक्ष धारंगरने से शेष्ट संसार में कोई वस्तू नहीं है जो इनसाल रुध्राक्ष को शेई पर धारंगरकर उसकी पवित्रता का ध्यान रगता है उसकी हर मनकामना जरूर पुरी हो दτιह ए यह श्रीमत देवी भागवत में लिखा हुआ है कि 108 माला धारण करने से हर पल अस्वमेद यक कफल मिलता है सामान माला की जगह 108 दानो वाली रुद्राच्छ की माला का जब करने से 100 गुना फल मिलता है श्रीमत देवी भागवत के अनुसार अलग अलग संक्या के रुद्राच्छ की माला श्रीक बिविन अंगों पर धारण की जाती है जैसे 50 दानों की माला को हिर्देपक्स और 20 दानों की माला को सिर पर धारण किया जाता है आप जहन दिक सादू उस्तरन्यासी वगर वो देखेंगे हर किसी को तो नहीं देख सकते हैं फिर शीमत देवी भागवत के उसार उद्राक्च की सोला दानों की माला को भुजाओं पर यहां के सोला दाने का बांदा जाता है और बांदानों का मनी बंद परेहां पर कलाई पर 108 दानों की माला को गले में धारन करने का महत्त होता है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटे दीचिए धन्यवाद